आईपेल 2022 का उनतरवा मेच मुंबई इंडियन्स और दिल्ली केपिटल्स के बीच खेला गया मुंबई ने मेच 5 विकेट से जीत कर दिल्ली को आईपेल 2022 से बाहर का रास्ता दिखा दिया जबकि मुंबई की इस जीत की बदोलत रोयल चेलेंजर्स बेंगलोर ने प्ले आफ के लिए कौलिफाई कर लिया है इसके पहले टास हार कर पहले बल्ले बाजी करते हुए दिल्ली केपिटल्स ने 20 ओवर में 7 विकेट पर 169 रनों का स्कोर खड़ा किया दिल्ली के लिए रोवन पावेल ने 34 गेंदों में सबसे जादा 43 रन बनाए जबकि मुंबई के लिए जस्पित बुम्रा ने 4 ओवर में 25 रन खर्च कर 3 विकेट चटकाए 160 रनों के टार्गेट को मुंबई इंडियन्स ने 19 दसमलाव एक ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर पूरा कर लिया मुंबई के लिए सबसे सफल बल्लेबाद इशान किशन रहे जिनके बल्ले से 35 बॉल में 38 रनों की इनिंग निकली दिल्ली के लिए एनिज नौरजे और शर्दूल धाकुर ने दो दो विकेट लिये 69 मेच के बाद IPL 2022 के प्लेबाद के लिए 4 टीमों की तस्विर साफ हो गई है दिल्ली पर मुंबई की जीत के बाद बैंगलोर प्लेबाद में पहुंचने वाली 4 टीम बनी 14 मेचों में 16 अंकों के साथ RCB ने प्लेबाद के लिए कौलिफाई किया जबकि गुजराट टाइटन्स ने 20 अंकों के साथ सबसे पहले प्लेबाद के लिए कौलिफाई किया था वही राजस्थान रॉयल्स और लखनो सूपर जॉयंच ने दूसरे और तिस्रे स्थान पर लिग स्टेस समाप किया बाकी की छे टीम में यानि दिन्ली केपिटल्स, कौलकाता नाइट राइडर्स, पंजाब किंग्स, संडाइजर्स हैदराबाद, चैन्नी सूपर किंग्स और मॉंबई इंडियन्स इस बार प्ले आप के लिए कौलिफाई नहीं कर पाई आईपेल 2022 का पहला कौलिफाईर पॉइंट स्टेबल की टॉप दो टीमों के बीच यानि गुजरा टाइटन्स और राजस्तान रॉयल्स के बीच खेला जाएगा पहले कौलिफाईर की विजेतर टीम को सीधे फाईनल में जगा मिलेगी जबकि हारने वाली टीम को दूसरे कौलिफाईर में एक और मोका मिलेगा वही नमबर 3 और नमबर 4 पर पॉइंच टेबल खर्म करने वाली लखनो सूपर जाइंट्स और RCB के बीच एलिमिनेटर मेंच खेला जाएगा एलिमिनेटर अन्य वाली टीम फाईनल की रेस से बाहर हो जाएगी जबकि जीतने वाली टीम दूसरे कौलिफाईर में एलिमिनेटर जीतने वाली टीम से भीड़ेगी अंत में कौलिफाईर 2 की विजेता टीम कौलिफाईर 1 की विजेता के साथ फाइनल मुकाबला खेलेगी आईपेल 2022 का पहला कौलिफाईर गुजरा टाइटन्स और राजस्तान डॉयल्स के विजेता बीच 24 में को कौलकाता में खेला जाएगा इसके बाद 25 में को कौलकाता में लखनो सूपर जाएंट्स और रॉयल चेलेंजर्स बेंगलोर के बीच एलिमिनेटर में चायू जित होगा दूसरे कौलिफाईर का आयोजन्स 28 में को एहमदाबाद में होगा जबकि फाइनल मुकाबला एहमदाबाद की मेजवानी में 29 में को आई जित होगा